बहुत पुरानी बात है। मगध राज्य में एक सोनापुर नाम का गांव था। उस गांव के लोग शाम होते ही अपने घरों में आ जाते थे और सुबह होने से पहले कोई भी घर से बाहर कदम भी नहीं रखता था। इसका कारण डाकू Angulimal था। डाकू Angulimal मगध के जंगलों की गुफा में रहता था। वह लोगों को लूटता था और जान से भी मार देता था। लोगों को डराने के लिए वह जिसे भी मारता उसकी एक उंगली काट लेता और उन उंगलियों की माला बनाकर पहनता। इसीलिए उसका नाम डाकू Angulimal पड़ा। गांव के सभी लोग परेशान थे, कैसे इस डाकू के आतंक से छुटकारा मिले। एक दिन gautam buddha उस गांव में आए। गांव के लोग उनकी आवभगत करने लगे। gautam buddha ने देखा कि गांव के लोगों में किसी बात को लेकर दहशत फैली हुई है। तब gautam buddha ने गांव के लोगों से इसका कारण पूछा। ये सुनते ही गांव वालों ने Angulimal के आतंक का पूरा किस्सा उन्हें सुनाया। अगले ही दिन gautam buddha जंगल की तरफ निकल गए। गांव वालों ने उन्हें बहुत रोका, पर वो नहीं माने। buddha को आते देख Angulimal हाथों में तलवार लेकर खड़ा हो गया, पर buddha उसकी गुफा के सामने से निकल गए। उन्होंने पलट कर भी नहीं देखा। Angulimal उनके पीछे दौड़ा, पर दिव्य प्रभाव के कारण वो buddha को पकड़ नहीं पा रहा था। थक हार कर उसने कहा, रुको। buddha रुक गए और मुस्कुरा कर बोले, मैं तो कब का रुक गया, पर तुम ये हिंसा कब रोकोगे? Angulimal ने कहा, सन्यासी, तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता? सारा मगध मुझसे डरता है। तुम्हारे पास जो भी माल है निकाल दो, वरना जान से हाथ धो बैठोगे। मैं इस राज्य का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति हूँ। buddha जरा भी नहीं घबराए। मैं ये कैसे मान लूँ कि तुम ही इस राज्य के सबसे शक्तिशाली इंसान हो? तुम्हें ये साबित करके दिखाना होगा। Angulimal बोला, बताओ मैं कैसे साबित कर सकता हूँ? buddha ने कहा, तुम उस पेड़ से दस पत्तियां तोड़कर लाओ। Angulimal ने कहा, बस इतनी सी बात, मैं तो पूरा पेड़ उखाड़ सकता हूँ। Angulimal ने दस पत्तियां तोड़कर ला दी। buddha ने कहा, अब इन पत्तियों को वापस पेड़ पर जाकर लगा दो। Angulimal ने हैरान होकर कहा, टूटे हुए पत्ते कहीं वापस लगते हैं क्या? तो buddha बोले, जब तुम इतनी छोटी सी चीज़ को वापस नहीं जोड़ सकते तो तुम सबसे शक्तिशाली कैसे हुए? यदि तुम किसी चीज़ को जोड़ नहीं सकते तो कम से कम उसे तोड़ो मत। यदि किसी को जीवन नहीं दे सकते तो उसे मृत्यु देने का भी तुम्हें कोई अधिकार नहीं है। ये सुनकर Angulimal को अपनी गलती का एहसास हो गया और वह buddha का शिष्य बन गया और उसी गांव में रहकर लोगों की सेवा करने लगा। आगे चलकर यही Angulimal बहुत बड़ा सन्यासी बना और अहिंसका नाम से प्रसिद्ध हुआ।